नमस्कार दोस्तों, Mani Tips चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि साल 2022 में करवाचौथ कब मनाया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, करवाचौथ के दिन सुहागिनें अपने पति की लंबी आयु की कामना करते हुए निर्जला व्रत रखती हैं। हिंदू धर्म में करवाचौथ व्रत का विशेष महत्व है। करवाचौथ व्रत को सभी व्रतों में कठिन माना जाता है। यह व्रत पूरे दिन निर्जला रखा जाता है। करवाचौथ व्रत में महिलाएं जल तक ग्रहण नहीं करती हैं। इसमें चंद्र दर्शन के बाद व्रत का पालन किया जाता है। मान्यता है कि करवाचौथ व्रत करने से पति को लंबी आयु प्राप्त होती है और वैवाहिक जीवन खुशहाल रहता है। साल 2022 में करवाचौथ 13 अक्टूबर को मनाया जाएगा और 13 अक्टूबर के दिन ही आपको व्रत रखना है। तो आइए अब बात करते हैं कि करवाचौथ व्रत के दिन हमें सुबह उठ कर के क्या करना है। तो देखिए, सुबह जल्दी उठ कर के स्नान कर लें। स्नान करने के बाद आप मंदिर की साफ़ सफाई कर लें। उसके बाद आप मंदिर में नहा धो करके एक दीपक जलाएं। सभी देवी देवताओं की पूजा अर्चना करें। निर्जला व्रत का संकल्प लें। इस दिन शिव परिवार की पूजा अर्चना की जाती है। सबसे पहले भगवान गणेश जी की पूजा करें। किसी भी शुभ कार्य से पहले भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। माता पार्वती, भगवान शिव और कार्तिकेय भगवान की पूजा करें। करवाचौथ के व्रत में चंद्रमा की पूजा की जाती है। चंद्र दर्शन के बाद पति को छलनी से देखें। इसके बाद पति द्वारा पत्नी को पानी पिला करके व्रत को तोड़ा जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का एक छोटा सा वीडियो। अगर आपको ये जानकारी थोड़ी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।